हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel. Air condition का काम सीखने के लिए ये चैनल बहुत ही मुफीद और फ़ायदेमंद है, स्पेशली नए एसी टेक्नीशियन के लिए। ये चैनल एसी के काम को बहुत ही सरल और बहुत ही आसान ट्रिक एंड टिप्स के साथ प्रैक्टिकली एक्सप्लेन करता है। दोस्तों से रिक्वेस्ट है तो मेरे चैनल से जुड़े, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमें और बेहतर वीडियो बनाने का हौसला हिम्मत मिले। Thank you. Good afternoon दोस्तों, welcome my YouTube channel HVAC Amjad. आज का जो टॉपिक है वो ब्रेकर से रिलेटेड टॉपिक है। दोस्तों ने सवाल पूछा था कमेंट्स में कि ब्रेकर बार बार ट्रिप क्यों होता है, इसका क्या रीजन है, ऐसा क्यों हो रहा है और हमें क्या क्या चेक करना चाहिए। तो उसी से ब्रेकर से रिलेटेड ये वीडियो है। एक बात थोड़ा दोस्त यहां पर ध्यान रखना है टेक्नीशियन को कि अगर ब्रेकर साथ ही साथ ट्रिप हो रहा है या कुछ देर के बाद ऐसा होता है, जो लोग काम करते हैं वो जानते होंगे, ब्रेकर दो तरह का ट्रिप होता है। एक सडनली, जैसे आपने ऑन किया साथ ही साथ ट्रिप किया, टाइम नहीं लिया, सडनली एकदम ऑन करते साथ ही एक ये ट्रिप होता है, तो इसमें कुछ हमें कुछ अलग चीजें होंगी। और एक होता है कुछ देर के बाद, तीन मिनट पांच मिनट के बाद, जब डिमांड आता है तब, जब पीसीबी सिग्नल डिमांड कमांड देता है कंप्रेसर कॉन्ट्रैक्टर को या फैन को, तब ऐसा होता है, दो तरह का। तो अगर मान लीजिए आप कि आप जैसे ऑन कर रहे हैं और सडनली ब्रेकर ट्रिप कर रहा है, तो हमें क्या चेक करना चाहिए और क्या-क्या रीजन होता है उसको नोट करना शुरू कर दीजिए। नंबर वन, सबसे पहले सबसे पहले ब्रेकर अगर साथ ऑन कर रहे हैं और सडनली वो साथ ही साथ अगर ट्रिप कर रहा है, तो सबसे पहले जो हमें चेक करना है वो वोल्टेज है कि वोल्टेज सही है कि नहीं। वोल्टेज चेक करना है, वोल्टेज ड्रॉप तो नहीं कर रहा है। तो ये एक मेन रीजन है, नंबर वन वोल्टेज। दूसरा जो सेकंड है वो है पावर सप्लाई का केबल लूज होना, लूज होना या वहां पर कार्बन आना, ये सेकंड रीजन है। अगर इस तरह का प्रॉब्लम होगा तो आपका ब्रेकर ट्रिप करेगा। तो अब हमें टेक्नीशियन को चाहिए अगर वो ट्रिप कर रहा है ब्रेकर तो पावर सप्लाई का केबल चेक करे, जहां जहां से आ रहा है, ओके, वो चेक करे कोई लूज तो नहीं कोई केबल। अगर लूज होगा तो वो ट्रिप करेगा, या उसमें कार्बन आ गया है, रस्टेड हो गया है, होता है ना पुराना होने से ऐसा हो जाता है, लूज बना है, लूज होने से भी हो जाता है। तो ये आपका सेकंड रीजन है। तीसरा है जो लाइन, जो पावर सप्लाई का जो केबल है, line one, line two, line three, वो एक मिस हो जाना, यानी तीनों फेस में से एक फेस आपका नहीं आ रहा है, वो इनपुट आउटपुट सही नहीं कर रहा है, ठीक है। तो उसका एक रीजन ये है, अगर आपका फेस तीनों फेस में कोई एक फेस मिस है या तीनों फेस वो ले रहा है लेकिन नहीं आउट कर रहा है, तब भी वो इस तरह का प्रॉब्लम आपको आएगा। ब्रेकर वो सेफ्टी, एक बहुत अहम सेफ्टी डिवाइस है, वो ट्रिप करेगा।
नंबर फोर, पावर सप्लाई का केबल डैमेज है और शॉर्ट है, उसका इंसुलेशन निकल गया है, कहीं बॉडी पे टच कर रहा है, ये भी होगा तो आपका जो ब्रेकर है, मेन ब्रेकर, वो आपका ट्रिप करेगा। तो केबल को भी आपको चेक करना होगा। पांचवा है breaker under capacity. Breaker unit की कैपेसिटी से छोटा लगाया गया है। मान लीजिए उसको लगाना था 50 एम्पेयर का, उसने वहां पर 20 एम्पेयर का लगा दिया है, 25 एम्पेयर का लगा दिया, छोटा लगाया है कैपेसिटी से, तब भी आपका, क्योंकि वो उतना लोड का है नहीं, तो जब उसमें लोड पड़ रहा है, जब वो चालू हो रहा है सिस्टम, जो भी ब्लोअर हो, कंप्रेसर कुछ भी हो, तो उतना लोड का नहीं, जब वो चालू हो रहा है तब वो क्या होगा, वो ट्रिप करेगा। नंबर सिक्स, ब्रेकर खुद खराब है, डिफेक्टिव है, वो सही से काम नहीं कर रहा है, ओके, जो इनपुट लेके आउटपुट करना है वो नहीं कर पा रहा है, डिफेक्टिव है कुछ इसका इंटरनल जो उसका पार्ट्स है, तो एक ब्रेकर भी एक वजह है। Number seven, blower motor defective, वो वाइंडिंग हो सकता है, वो हाई एम्स ले सकता है, वाइंडिंग डैमेज होगा, ग्राउंड होगा, तो उसे ग्राउंड चेक करो, उसके टर्मिनल टू बॉडी को, मोटर वाइंडिंग और बॉडी को ग्राउंड चेक करो, तो मोटर भी डिफेक्टिव होगा या वो हाई एम्स लेगा तब भी आपका इस तरह का प्रॉब्लम मिलेगा, आपका ब्रेकर ट्रिप करेगा। उसी से जुड़ता हुआ आगे ही आप उसको ये ऐड कर लीजिए, आपका ब्लोअर मोटर का जो कॉन्टेक्टर है वो भी अगर डिफेक्टिव होगा, कभी कभी वो शॉर्ट होता है, डैमेज होता है, आप बॉडी से चेक करेंगे तो ब्लोअर कॉन्टेक्टर का जो कॉन्टेक्टर है उससे और बॉडी में चेक करेंगे तो कभी कभी उसको ग्राउंड दिखाता है, तो इस तरह का कम, बहुत कम होता है लेकिन होता है ये, तो इस तरह का भी होगा तब भी आपका कॉन्टेक्ट, आपका ब्रेकर ट्रिप करेगा। ये जो चीज़ें मैंने गिनाई हैं आपको वन से लेकर सेवन तक, जितने वन बाय वन करके, इस किसी में से कोई एक प्रॉब्लम होगा तो वन बाय वन करके जो टेक्नीशियन है साइट में जो विजिट कर रहा है उसको चेक करना होगा। अगर ऑन करते साथ सडनली ब्रेकर ट्रिप करता है तो ब्लोअर में रीजन है। एक चीज और ऐड करेंगे जो बहुत अहम है, अगर ऑन करते साथ ट्रिप कर रहा है तो एक और क्या चीज है उसको गौर करो, वो है C C H, crankcase heater, क्योंकि क्रैंक केस हीटर का जो पावर वो डायरेक्ट होता है, अगर वो भी ग्राउंड होगा तब भी आपको इस तरह का प्रॉब्लम होगा बिल्कुल, क्योंकि क्रैंक केस हीटर को डायरेक्ट फेस और न्यूट्रल से कनेक्शन, जैसे उसको फेस मिला अगर वो शॉर्ट है तो जैसे ब्रेकर ऑन करेंगे आपका वो ट्रिप कर जाएगा। तो टोटल ये आठ चीज़ें हैं ब्रेकर ऑन करते साथ ट्रिप करने के। अब वो बातें हम लोग करेंगे कि तीन मिनट या पाँच मिनट के बाद, यानी जब डिमांड आ रहा है, डिमांड आ रहा है तीन मिनट के बाद पाँच मिनट के पीसीबी जब उसको आउटपुट दे रहा है, कंप्रेसर कॉन्टेक्टर को फैन कॉन्टेक्ट तब हो रहा है, उसके बाद अगर होता है तो फिर हमें क्या क्या चेक करना है, ओके, उस पर सेम बात करते हैं।
तो अगर तीन से पाँच मिनट के बाद करो तो सबसे पहले जो चेक करना है आपको, कंप्रेसर को चेक करो, कंप्रेसर का ग्राउंड चेक करो बॉडी से और कंप्रेसर टर्मिनल पे कंप्रेसर डिफेक्टिव तो नहीं है, सबसे पहले ये काम करना है। या उसका एम्पेयर चेक करो, एम्पेयर सही है कि नहीं। अगर उसका एम्पेयर सही नहीं होगा, अगर वो एम्पेयर ज़्यादा ले रहा है रेटेड एम्पेयर से, तब भी आपको इस तरह का प्रॉब्लम मिलेगा, है ना। अगर मान लो एम्पेयर ज़्यादा ले रहा है तो क्या चेक करना है, हमें कंप्रेसर कॉन्टेक्टर चेक करना है, कंप्रेसर कॉन्टेक्टर चेक करना है कि कंप्रेसर कॉन्टेक्टर डिफेक्टिव तो नहीं है। तो हमें इनपुट और आउटपुट वोल्टेज चेक करना है कि इनपुट और आउटपुट का वोल्टेज कैसा सेम है कि नहीं है, डिफरेंस तो नहीं है। तो ये भी एक रीज़न है। बाद में हमें वोल्टेज चेक करना है, कंप्रेसर कॉन्टेक्टर इनपुट और आउटपुट सही है कि नहीं, सेम वही जो पहले था, लेकिन इसमें से कुछ चीज़ों पर ध्यान रखना है आपको। तो वोल्टेज चेक करना है कि वोल्टेज सही है कि नहीं है, ओवरलोड को चेक करना, अगर उसमें ओवरलोड है तो इनपुट आउटपुट, इनपुट आउटपुट बहुत अहम है। इनपुट कभी कभी सही होता है, आउटपुट सही नहीं होता है। तो वन बाय वन करके आप चेक करेंगे, प्रॉब्लम उसी में मिल जाएगा आपको। केबल चेक करना है, जो कंप्रेसर का जो केबल है, जो केबल कंप्रेसर का आउटपुट से जो कंप्रेसर टर्मिनल पे जा रहा है वो चेक करना है, लूज तो नहीं है, डैमेज तो नहीं है, लक्स निकल तो नहीं गया है, कहीं कार्बन तो नहीं है, प्रॉपर टाइट है कि नहीं। छोटी छोटी चीज़ें हैं लेकिन ये बड़ा प्रॉब्लम, बड़ा मसला करता है। तो टेक्नीशियन को नोटिस करना है, ध्यान देना है, गौर करना है एक एक करके। आप बिल्कुल अगर गौर करें तो ईजिली आप चुटकियों में प्रॉब्लम को पकड़ लेंगे, ईजिली सॉल्व कर लेंगे। तो ये सब चीज़ों का वन बाय आप करते जाएंगे, ये हो गया। और सेम इसी तरह फैन पे भी जाएंगे आप, इन दो चीज़ों को, क्योंकि अगर तीन से पाँच मिनट के बाद हो तो फैन पे भी जाना, फैन के सेम वही है, आपको वही वोल्टेज चेक करना है, ग्राउंड चेक करना है, एम्पेयर चेक करना है। तो इसी में आपका वो आंसर है। अगर सात सात होगा तो उसको आपको एक से लेके आठ तक चेक करना है, और बाकी ये होगा तो सेम आपको कॉन्टेक्टर चेक करना है, वोल्टेज वगैरह वगैरह करना है। ओके, आपका इसी में आपको आंसर मिल जाएगा, प्रॉब्लम मिल जाएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। ये पार्ट वन है, पार्ट टू में इससे रिलेटेड एक और वीडियो बनाएंगे और इस पर हम लोग एक प्रैक्टिकली वीडियो बनाएंगे, लेकिन थोड़ा उसमें टाइम लगेगा, तो उसमें क्योंकि हमें बहुत सारा काम है तो उसमें से टाइम निकाल के वीडियो बनाते हैं। तो हम लोग इसमें एक प्रैक्टिकली वीडियो बनाएंगे ताकि बात को और आसानी में आसानी हो, समझाने में आसानी हो और समझने में भी लोगों को आसानी हो। ठीक है, तो ये वीडियो पार्ट वन है।
हेलो दोस्तों, अगर आप एजुएसी का काम सीखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.